चाणक्य नीति की 10 बातें आपको सफल बना देगी। पहला नंबर है, क्रोध पर संयम रखें। क्रोध पर संयम रखें। क्रोध करना जीवन को नकारात्मक बनाता है। क्रोध करने से आपके काम बिगड़ जाते हैं, साथ ही अपनों से संबंध भी खराब हो सकते हैं। यदि आपको अत्यधिक क्रोध आता है तो आप संकट में भी पड़ सकते हैं, साथ ही आपका किसी के साथ भी अनावश्यक विवाद हो सकता है जो दुख का कारण बन सकता है। क्रोध करने से शरीर पर भी बुरा असर पड़ता है। क्रोध आने के बहुत से कारण हो सकते हैं, पर मुख्य रूप से क्रोध का कारण यह होता है कि जब आपके मन के विरुद्ध कोई कार्य होता है तो क्रोध आता है। कभी-कभी कोई व्यक्ति बिना वजह आपको परेशान करता है या आपके कार्य में बाधा डालता है, तब क्रोध आता है। ऐसे ही परिस्थिति में हमें क्रोध पर संयम रखना चाहिए और शांत मन से निर्णय लेना चाहिए। दूसरा नंबर है, अनुशासन में रहें। चाणक्य का कहना है कि अनुशासन जीवन को सरल और सफल बनाता है। यदि आपके जीवन में अनुशासन नाम की कोई चीज़ नहीं है तो आप कभी सफल नहीं हो सकेंगे। अनुशासन इसलिए ज़रूरी है क्योंकि जब आप अनुशासन में रहते हैं तो आपकी एक अलग ही छवि निखर आती है जो लोगों को काफ़ी प्रभावित करती है। साथ ही समय के महत्व को समझने में अनुशासन का हाथ होता है। जीवन को अनुशासन के साथ व्यतीत करने में कभी भी कठिनाई नहीं होती है। आपको केवल अपने मन को शांत रखना है और किसी भी परिस्थिति में इस संकल्प को नहीं भूलना है कि हमें अनुशासन का पालन करना है। तीसरा नंबर है, आलस है सफलता का दुश्मन। आलस आपके जीवन को बर्बाद कर सकता है। यदि आप समय पर अपने कार्य पूर्ण नहीं करेंगे तो आप समस्याओं से घिर जाएंगे। आलस को त्यागना बहुत ज़रूरी होता है, वरना आपके साथी ही आपका साथ छोड़ देंगे। आलस करने से शरीर भी नष्ट होता है और समय भी। एक बार यदि समय गुजर जाता है तो पुनः नहीं आता है, इसलिए आलस करे बिना अपने कार्य को समय से पूर्ण करना चाहिए। चौथा नंबर है, धोखा नहीं देना चाहिए।
यदि आप किसी को धोखा देते हैं तो आपकी छवि एक खराब होती है जिस पर कोई विश्वास नहीं करता है। इससे आपके व्यापार से लेकर निजी जीवन पर भी प्रभाव पड़ता है। सफल बनने के लिए लोगों का विश्वास जीतना जरूरी होता है। पांचवा नंबर है अहंकार। अहंकार जीवन को एक गहरी खाई में धकेल देता है जहां केवल अंधेरा होता है। अर्थात यदि आप अहंकार करते हैं तो आपके साथ कोई रहना पसंद नहीं करेगा, आप अकेला महसूस करने लगेंगे। जैसा कि हम जानते हैं कि रावण को अपनी शक्तियों का अहंकार था, जिस वजह से उसका अंत हो गया। चाहे धन हो, बुद्धि हो या समाज में नाम हो, अहंकार करने से ये सभी नष्ट हो जाते हैं या इनकी कोई अहमियत नहीं रहती है। छठा नंबर है कभी लोभ न करें। लोभ या लालच जीवन में असंतुलन पैदा करता है, जिससे कि आप हमेशा परेशान रहने लगते हैं। कभी भी लोभ नहीं करना चाहिए। जितना मिल रहा है उसमें संतुष्ट रहना चाहिए। ऐसा नहीं है आपको आगे बढ़ने की चाह छोड़कर स्थिरता को अपना लेना चाहिए। लोभ ना करने का अर्थ है कि अगर चीज़ें परिपूर्ण है तो उनकी और इच्छा करना व्यर्थ है। सातवां नंबर है शिक्षा। शिक्षा का होना जरूरी है। इससे आप बुद्धिमान बनते हैं और विषम या अविषम परिस्थितियों में निर्णय लेने में सक्षम होते हैं। अगर आप शिक्षित हैं तो आपको समस्याओं से निकलने में आसानी होती है, साथ ही समाज में सम्मान भी प्राप्त होता है। शिक्षा को बड़ा महत्व देना चाहिए। इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि अपने घर के साथ साथ समाज भी शिक्षित बने। आठवां नंबर है दूसरों की गलतियों से सीखें। चाणक्य का कहना है कि हमें दूसरों की गलतियों से सीखना चाहिए ताकि हम वो गलती ना करें और उससे होने वाले नुकसान से बच सके। इस संसार में बहुत से लोग हैं जो दूसरे लोगों की गलतियों से होने वाले नुकसान को नज़रअंदाज कर देते हैं, पर हमें ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। 9 नंबर है अच्छी संगति चुनें।
आपके मित्र अच्छे और उच्च विचारों वाले होने चाहिए, क्योंकि दोस्तों की आदतों और अनुभवों का असर हमारे जीवन पर भी पड़ता है। दोस्त हम चुनते हैं, इसलिए शुरुआत में ही दोस्त को परख लेना चाहिए। यदि आपके दोस्त गलत गतिविधियों में रुचि रखते हों तो उन्हें तुरंत छोड़ देना चाहिए। मित्र हमेशा सोच समझकर बनाना चाहिए। 10वां नंबर है अपनी क्षमता का सही आकलन। अपनी क्षमता का सही आकलन करें, तभी आप सफलता को प्राप्त कर पाएंगे। अपनी कमियों और खूबियों की जानकारी सबसे पहले स्वयं हमें होनी चाहिए। ऐसा करने से लक्ष्य को प्राप्त करने में आसानी होती है। इस संसार में हर किसी की अलग अलग क्षमता होती है, उसी के आधार पर हम जीवन में आगे बढ़ते हैं और अपने लक्ष्यों को प्राप्त करते हैं। अपनी क्षमता का आकलन करने से आपको यह ज्ञात होता है कि आपको कहाँ कहाँ सुधार करने की आवश्यकता है। उम्मीद है आप चाणक्य नीति की इन 10 बातों को अपने जीवन में आत्मसात करेंगे। चाणक्य नीति की यह 10 बातें आपके जीवन सफल बना देगी। दोस्तों, यह वीडियो आपको कैसा लगा? वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन का बटन दबा दें।